यदि आपने सत्कर्म की भावना से धर्म के मार्ग पर चलते हुए 100 यज्ञ निर्विघ्न रूप से पूर्ण कर लिए तो आप इंद्र बन सकते हो। लेकिन इंद्र बनने के बाद भी, इतनी बड़ी पदवी के बाद भी, इस जीव के मन से काम का, लोभ का, मोह का लालच नहीं गया महाराज। अब सोचिए, समाधि लगी है संत की, नारद की, और सिंहासन किसका डगमगा रहा? इंद्र का। क्यों? क्योंकि ये समाधि कर रहे हैं और हो सकता है तप करके भगवान को प्रसन्न करके मेरी गद्दी न ले ले। तो जो पद पा जाता है ना, उसको हमेशा डर ही बना रहता है कि कहीं मेरी पदवी न चली जाए, मेरी गद्दी न चली जाए। होता है ना कभी कभी, यदि गरीब को, निर्धन को अचानक से सोना मिल जाए तो रात भर बेचारा सो ही नहीं पाता। ऐसा ही हुआ एक व्यक्ति के साथ। गरीब था बेचारा, भिक्षा मांगा करता था। तो एक सज्जन नित्य प्रति वहां से गुजरा करते थे, तो भूखा था, बड़ा बहुत भूखा था, मांग रहा था कुछ। तो उन्होंने क्या किया, अपनी जेब से कुछ चने निकाले, उसके हाथ में छोड़ दिया, दे दिया उसे वो चने। अब महाराज वो तो चने दे करके वहां से चले गए, लेकिन उसने क्या देखा, जब वो चने का पान कर रहा था तो उस चने के साथ एक सोने की गिन्नी थी, एक सिक्का था सोने का। अब तो महाराज मन में तो ये भाव आया कि बताओ मेरे भाग्य बदल गए, सोचो मैं गरीब कहाँ और मुझे सोने का इतना कीमती सिक्का मिल गया, तो इसे रख लेता हूँ। लेकिन आत्मा से आवाज आई, तेरा नहीं है, और जो वस्तु हमारी ना हो उस पर हमारा कोई अधिकार नहीं होता। फिर शरीर पर क्यों अधिकार करते हो, तुम्हारी है? है नहीं है ना, किसकी है? उधार की दी हुई है। ये सांसें किसकी है? उधार की मिली हुई। फिर इसमें क्यों अहंकार करते हो महाराज, अभिमान करते हो? तो आत्मा इसीलिए बार बार कहती रहती कि भजन कर, भजन कर। क्यों? क्योंकि उधार में मिला महाराज ये देह, और पता नहीं उधारी का सामान कब मालिक ले ले, कोई भरोसा नहीं है। इसलिए इस पर अभिमान न करके भजन करती रहो, भजन सुमिरन करते रहो। अब रात भर नींद नहीं आ रही है। जो व्यक्ति रोज भिक्षा मांग करके बड़ी मुश्किल से कुछ पा जाए तो पा करके चैन की नींद सोता था, आज होश चैन सब उड़ गए हैं। मन कह रहा है लोभ से कि इसे रख ले, लेकिन आत्मा कह रही है कि तेरा नहीं है तो तेरा नहीं है, जो उस पर तेरा अधिकार भी नहीं है। अब क्या करूं? कोई बात नहीं, यदि आत्मा गवाही नहीं दे रही तो कल वापस कर दूंगा। फिर से जाकर के उसी मार्ग में बैठ गया, उस व्यक्ति की प्रतीक्षा करने लगा। अब वो सज्जन फिर से वहीं से गुजरे तो उनको रोका और कहा, भाई ये तेरा सिक्का ले ले, रात भर मैं सो नहीं पाया, इस सिक्के की वजह से मेरी नींद हराम हो गई, इसे रख और लेकर के जा। तो उन्होंने कहा, कि मैं इसे नहीं लूंगा, ये मेरा नहीं है। तो इन्होंने समझाया कि तेरा ही है, तूने मुझे चने दिए और चने के साथ ये सिक्के मुझे मिल गए, इसलिए तू अपना रख ले। अब महाराज वो लेने को तैयार नहीं हो रहे, देने को तैयार। अगर हमें मिल जाए तो देंगे? दोगे महाराज? जल्दी से पॉकेट में डालोगे, छिपाओगे, कहीं देख न ले लौट करके, मांगे तो भी नहीं दोगे, उसे छिपा लोगे। लेकिन सोचो कैसा भाव। तो जिसके अंदर लोभ है, लालच है, वही ये कर्म करता है कि संतों की समाधि में विक्षेप डालता है। और जिसके अंदर लोभ नहीं है, लालच नहीं है, उसके लिए संसार का समस्त वस्तु ही माटी के समान है। महाराज कोई भी भौतिक सुख हो वो मिट्टी के समान तुच्छ है। इसलिए इंद्र का सिंहासन डोलने लगा और संत की समाधि भंग करने का विचार करने लगे। राधे।